हफ्ते से दिन रात आप लोग देख रहे हैं, चौबीस घंटे टेंट में बैठे हुए हैं, पड़े हुए हैं। प्रशासन ने हमको वहाँ से लाके यहाँ पे कर दिया कि आप वहाँ नहीं बैठ सकते, फिर भी हम प्रशासन के साथ हैं, हमारी वार्ता कराई जाए।
और कंपनी के भ्रष्टाचार को तत्काल प्रभाव से उजागर किया जाए, क्योंकि आए दिन को।
सब गायब कर लिए। कंपनी ने साफ कह दिया, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा इसलिए मैंने आप सभी को बेरोजगार कर दिया है। तो।
उत्तर प्रदेश की राजधानी में कई आंदोलन होते हैं, कई धरना प्रदर्शन होते हैं, कई आंदोलन तो सौ दिनों से भी ज़्यादा चलते हैं। पिछले सात दिनों से AMBULANCE कर्मचारी भी जो कहीं ना कहीं लोगों की जान को बचाने का काम करते थे, कोरोना काल में अपनी जान की परवाह किए बिना इन्होंने लोगों को राहत देने की कोशिश की, लोगों की जान बचाई। लेकिन 9000 AMBULANCE कर्मचारियों को जीविके द्वारा आज इस तरह से निष्कासित किया गया, विरोध की आवाज़ उठाने पर उन पर कार्रवाई की गई। उस 9000 AMBULANCE कर्मचारियों की बहाली को लेकर ये सभी AMBULANCE कर्मचारी जीवनदायिनी स्वास्थ्य विभाग 108 102 के बैनर तले प्रदर्शन कर रहे हैं। इनका कहना है कि 9000 AMBULANCE कर्मचारी जब तक बहाल नहीं होंगे तब तक इस कड़कड़ाती हुई ठंड में आंदोलन चलता रहेगा। कई AMBULANCE कर्मचारी इस ठंड में बीमार भी हो गए हैं, अस्पताल भी पहुँच गए, लेकिन फिर भी अभी स्वास्थ्य विभाग सरकार का ध्यान इन पर नहीं गया। भाई साहब, क्या लगता है अब सरकार का ध्यान जाएगा और नहीं जाएगा अगर, तो आप क्या करोगे?
हम लोगों ने जीविके कंपनी पे आज के सात दिन पहले लगभग चार पाँच हज़ार कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर इकट्ठा हुए थे। उसमें शासन प्रशासन के द्वारा हमारी बात प्रमुख स्वास्थ्य सचिव अवनीश अवस्थी जी से कराई गई थी। उन्होंने आश्वासन दिया था कि हम लोगों की मांगों को जल्द निस्तारित किया जाएगा। प्रमुख स्वास्थ्य सचिव आज छुट्टी पे हैं, इस वजह से आप लोगों की वार्ता नहीं करा जा सकती। उन्हीं के आश्वासन पे आज हम लोग एक हफ्ते से दिन रात आप लोग देख रहे हैं, चौबीस घंटे टेंट में बैठे हुए हैं, पड़े हुए हैं। प्रशासन ने हमको वहाँ से लाके यहाँ पे कर दिया कि आप वहाँ नहीं बैठ सकते, फिर भी हम प्रशासन के साथ हैं, हमारी वार्ता कराई जाए और अब जल्द ही हमारी सब समस्याओं का निपटारा किया जाए। हम सरकार से कोई अल्लाह दीन का चिराग नहीं मांग रहे हैं, न कंपनी से मांग रहे हैं। हमारी ही ग्रेजुएटी का पैसा हमारे ही द्वारा श्रम विभाग में किया गया ओवर टाइम का समझौता उसको लागू किया जाए। इन कर्मचारियों को वापस ड्यूटी पर रखा जाए। कंपनी फर्जी केस कराती है, ग्रुप बना के 40 केस 50 केस फर्जी नंबर दिखा के आपको आईडी करना पड़ता है। उस चीज़ का हम विरोध कर रहे थे। शासन प्रशासन को चाहिए एक थर्ड कंपनी को नियुक्त करके इसकी जाँच करा दे। हम सम, समस्त कर्मचारी समायोजित होकर संतुष्ट होकर ड्यूटी करेंगे, हमें कोई तकलीफ नहीं है। हमारी 2019 का ग्रेजुएटी का भुगतान नहीं किया गया, उसको करवा दिया जाएगा। हमारी सैलरी का कटा हुआ पैसा आखिर हम उसको मांगने कंपनी के गेट पे जाते हैं तो कंपनी वहाँ बाउंसर लगा देती है।
तो कहीं ना कहीं योगी सरकार ने कहा था कि अपराधियों ने प्रदेश छोड़ दिया है, लेकिन भ्रष्टाचारियों ने शायद बीजेपी की शरण ले ली। अभी तक स्वास्थ्य विभाग द्वारा कोई भी कार्रवाई नहीं की गई, जबकि भ्रष्टाचार को उजागर करने को लेकर कई तरह के आंदोलन AMBULANCE कर्मचारी लगातार कर रहे हैं। इस कड़कड़ाती हुई ठंड में स्टैंड के नीचे ये बैठे हैं। कई कर्म, AMBULANCE कर्मचारी बीमार भी हो गए और अस्पताल पहुँच गए, लेकिन अभी तक इनकी वार्ता नहीं हो पाई, कोई निष्कर्ष नहीं निकल पाया। आखिर योगी सरकार कैसे भ्रष्टाचार पर लगाम लगा रही है, जो लगातार आंदोलन के बाद भी AMBULANCE कर्मचारियों की मांगों पर विचार नहीं, जीवीके एमआरआई कंपनी पर जांच नहीं, क्या कहना चाहेंगे?
हम यही कहना चाहेंगे कि हम लोगों को न्याय मिले, हम लोगों को वापस में ड्यूटी बुलाया जाए और कंपनी के भ्रष्टाचार को तत्काल प्रभाव से उजागर किया जाए, क्योंकि आए दिन कोई ना कोई बच्चा आत्महत्या कर रहा है। इतना प्रताड़ित हो चुका है कि हर जिले से रोज कोई बुरी खबर ही आ रही है। कहीं कोई बच्चा
अच्छा, अभी तक अगर बात की जाए AMBULANCE कर्मचारियों के मरने की, जो कि बड़ा दुखद है, कितनी संख्या होगी?
करीब दस से ऊपर हो चुकी है जो आत्महत्या कर लिए, प्रताड़ित होके कंपनी की नीतियों से, उनके द्वारा दबाव के कारण वो अपने आप को बर्दाश्त नहीं कर पाए और अपने मौत को गले लगा लिए।
अच्छा, अगर मैं एक AMBULANCE कर्मचारी की तरह आपको ना देखूं, एक आम जनता की तरह देखूं, तो क्या लगता है सरकार ने जो कहा था कि भ्रष्टाचार मुक्त प्रदेश बनाएंगे, सरकार बना पाई?
ये सरकार नहीं भ्रष्टाचार कर रही है, कंपनी कर रही है, सरकार की गोद में बैठ के कर रही है।
सरकार ने तो कहा था ना भ्रष्टाचारियों पर लगाम लगाएंगे, तो क्या लगातार लगा पाई?
नहीं लगा रही है, लगाम नहीं लगा रही है।
हाँ बताइए
मैं सरकार तो कह रही हम भ्रष्टाचार नहीं कर रहे, लेकिन हमारे जो कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट हैं टीवीएस रेड्डी जी, उनका कहना है कि आपको मैंने सरकार के आदेशानुसार निकाला है। वो सीधा सीधा आरोप सरकार पे कह रहे हैं।
कि किस क्या बताते हैं सरकार के आदेश पर, किसने आदेश?
माननीय मुख्यमंत्री जी के, उन्होंने कहा कि AMBULANCE कर्मचारी को निकाल दो, दस हजार कर्मचारियों को निकाल दो।
अच्छा, योगी जी ने, हाँ, मुख्यमंत्री जी ने इसे हवे में कहा कि लिखित में कहा?
अब वो उनके पास लिखे थे, हमारे पास ऑडियो है। एक एक कर्मचारी ने फोन किया कि साहब मुझे क्यों निकाल दिया, मेरी गलती क्या, मैं 24 घंटे ड्यूटी की।
जीवीके से बातचीत।
हाँ, तो जीवीके के हेड हैं टीवीएस रेड्डी जी ने कहा, मुख्यमंत्री जी ने कहा आप सबको निकालो, तो निकाल दिया।
चलिए मुझे ऑडियो उपलब्ध कराइए।
जी अभी मिल जाएगा।
क्या लगता है सरकार भ्रष्टाचार मुक्त प्रदेश बना पाई?
एक चीज बताइए, आपसे बहुत पहले से आप देख रहे हो कोरोना काल के समय में AMBULANCE कर्मचारियों को पीपी किट नहीं मिलती थी, ग्लव्स नहीं मिलता था, मास्क नहीं मिलता था। दस हजार के कर्मचारी थे, अपने जेब से, अपने खुद के पैसे से कभी डॉक्टर के सीएससी में जाके हाथ पैर जोड़कर, कभी फार्मासिस्ट से बोलते थे, तब पीपी किट पहन के लोगों की सेवाएं करते थे। आखिर कंपनी का दायित्व था, सरकार बजट देती है, कंपनी ने कुछ भी सामान कोविड काल में नहीं उपलब्ध करवाया, तो ये भ्रष्टाचार का पैसा गया कहाँ? कर्मचारियों के लिए ये कहा गया था कि आप लोगों को दिया, पच-, अ, सारे सुविधाएँ जो फ़र्स्ट कोरोना वॉलंटियर हैं उनके लिए सब गायब कर लिए। कंपनी ने साफ़ कह दिया, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा, इसलिए मैंने आप सभी को बेरोजगार कर दिया है। तो माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं कंपनी वाले कि माननीय मुख्यमंत्री जी कह दें तो हम वापस ले लेंगे।
अच्छा ये बताइए, चंद दिनों में तो चुनाव है, क्या लगता है मांगे पूरी नहीं होंगी तो क्या करोगे आप?
मैं ये बात हम स्पष्ट पूरे एंबुलेंस परिवार की तरफ़ से पच्चीस हज़ार कर्मचारी हैं, दस हज़ार निकाल दिए गए। उसके बाद भी हम पूरे परिवार की तरफ़ से बता
फिर भी निकाल दिए गए, फिर भी वोट बैंक तो है,
नहीं, एक चीज़ बताइए, रोजी रोटी छीन ली गई है, जिसके शासन में कंपनी ने कहा कि मुख्यमंत्री जी ने कहा निकाल दिया तो मुख्यमंत्री जी को माननीय मुख्यमंत्री जी को भारतीय जनता पार्टी को कंपनी के दो वोट दिख रहे हैं, शायद जीवी के रेड्डी, टीवीएस रेड्डी, लिंगराज रेड्डी, संदीप दुबे आकर जिता देंगे। दस हज़ार परिवार लोगों के वोटों की क्या चिंता है?
वो भी यूपी के नहीं है,
वो यूपी के नहीं है, वो छत्तीसगढ़ के हैं, हैदराबाद के हैं, उनके वोट महत्वपूर्ण हैं और उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, उनके वोटों की कोई चिंता नहीं। जब रोज़गार नहीं होगा तो हम लोग वोट कहाँ से देंगे? नौ साल सेवा की है 2012 से ड्यूटी कर रहे हैं।
तो मतलब कहीं ना कहीं वोट आपके ज्यादा है, तो अपनी ताकत सरकार चुनाव में बताएँगे आप अगर मांगे पूरी नहीं हो।
हमें उम्मीद है कि चुनाव के पहले मुख्यमंत्री जी हम लोगों की समस्या सुन लें और यह समाधान नहीं कर पाएँगे तो सभी स्वतंत्र हम किसको रोकेंगे? हम कहेंगे वोट दो।
बिल्कुल, देखिए उम्मीद करना तो मजबूरी है आंदोलनकारियों की, क्योंकि उम्मीद नहीं करेंगे तो सरकार देगी कहाँ। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि 2022 के विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी एक और कहती है कि हमने साढ़े चार लाख रोजगार देने का काम किया, लेकिन साफ तौर पर ये तस्वीरें कुछ और ही बयां कर रही कि 9000 AMBULANCE कर्मचारी परिवार को मुख्यमंत्री के आदेश पर जीविके ने सड़क पर ला दिया। अब सरकार रोजगार दे रही है या छीन रही है तो यूपी की जनता ही बताएगी। एक भाई साहब तो पीपी किट पहनकर आ गए हैं, बताइए ये पीपी किट आपने ली है या बनवाई है कहीं से, क्योंकि लग नहीं रहा है कि दिया गया है।
ये मैं दुकान से खरीद के लाया हूँ और सरकार ने जब कोरोना आया था तो हम लोगों को कोई किट, मास्क, ग्लव्स कुछ नहीं सुविधा दे पाई थी। बिना मास्क ग्लव्स के हम पेशेंट लेके गए थे, जिसका साक्ष्य पेशेंट खुद बता देगा कि हमको भैया ने ऐसे ही उठाया था और ऐसे ही लेके गए थे।
नहीं, ये तो सबने दिखाया था, सब पूरी दुनिया ने देखा कि आप लोगों ने क्या किया, कितना संघर्ष किया, अपनी जान की परवाह किए बिना लोगों की मदद की।
शासन
उस समय आपके लिए जो भी असुविधाएँ रही वो मीडिया ने बतौर दिखाने का काम किया कि पीपी किट नहीं मिली, ग्लव्स नहीं मिला और ऑक्सीजन सिलेंडर जो एक एंबुलेंस में होता था वो भी नहीं रहता था।
लेकिन फिर भी ऐसी परिस्थितियों में हम लड़े और सर सरकार का सहयोग किया, नाम किया, देश विदेश में नाम हुआ कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने कोरोना को कंट्रोल कर लिया, जनता को बचाया।
चलिए चाहे एक सवाल अगर पूछें कि सरकार ने तो रोजगार दिए थे चार लाख, क्या लगता है सरकार रोजगार दे रही या छीन रही?
रोजगार तो छीन लिया, हम रोड पे आ गए हैं, यहाँ बैठे लखनऊ में आज दस दिन हो गया हम लोगों को।
अच्छा भाई साहब, मांगे पूरी नहीं हुई तो कैसे जवाब देंगे आप?
हम लोग अभी शासन प्रशासन के वार्ता के अनुसार चल रहे हैं कि अगर हमारी वार्ता से समस्याओं को हल कर दिया गया तो तो ठीक।
चलिए अच्छा वार्ता की बात करें तो कितने आंदोलन अब तक कर चुके हैं, कितनी वार्ताएँ हो चुकी
अभी तेईस सितंबर को आंदोलन हुआ था, जिसमें
नहीं, बीस, पच्चीस, तीस कितने आंदोलन हो चुके हैं?
लगभग हजारों आंदोलन हो चुके हैं।
हजारों हो गए, कितनी वार्ताएँ?
हम लोग सिर्फ फर्जी केस की जांच कराने की मांग कर रहे हैं। सरकार को चाहिए कंपनी के द्वारा कराए गए फर्जी केसों की जांच कर दीजिए।
शुरू से यही मांगे रही।
हमारे ओवर टाइम का मुद्दा तय हुआ था, लेबर कोर्ट में समझौता हुआ था। हम लोगों से 12-12 घंटे ड्यूटी ली जाती है, चार घंटे का ओवर टाइम हमको दिया जाए, इसी चीज़ की मांग कर लेबर कोर्ट ने आदेशित कर, उसके बाद भी कंपनी उसका पालन नहीं कर रही है।
लेबर कोर्ट ने आदेश कर दिया पालन नहीं हो रहा है।
हम नहीं चाहते हैं उत्तर प्रदेश में AMBULANCE सेवा बन रही हो। पचहत्तर जिलों से बराबर फोन आ रहा है हमारे पास कि पूरे पचहत्तर जिलों में AMBULANCE सेवा ठप कर दी जाए। हम चाहते हैं कि हमारी वार्ता से हल किया जाए। लगातार एक हफ्ते से आप देख रहे हैं हम शासन प्रशासन के सहयोग में बैठे हैं, लेकिन कोई हमारी बात सुनने वाला नहीं है।
चलिए, तो एक हफ्ते से आंदोलन हो रहा है और कहीं ना कहीं सरकार से उम्मीद भी लगाए हैं कि प्रशासन उनकी वार्ता कराएगा और मुख्यमंत्री को ठोस निर्णय लेंगे। लेकिन वहीं एक और AMBULANCE कर्मचारी ने यह भी बताया कि मुख्यमंत्री ने ही आदेशित किया था, जीवीके एमआरआई का ये कहना है कि मुख्यमंत्री ने आदेशित किया था कि 9000 AMBULANCE कर्मचारियों को निकाल दिया जाए। अब सरकार रोजगार देने का काम कर रही है, छीनने का काम कर रही है, तो जनता बताएगी और आने वाले विधानसभा चुनाव में ये AMBULANCE कर्मचारी बताएंगे। देखने की बात है, चंद दिनों में चुनाव है, क्या AMBULANCE कर्मचारियों की मांगों को सरकार पूरा करेगी या इसका खामियाजा बाईस के चुनाव में सरकार को भुगतना पड़ेगा। सहयोगी भरत के साथ मैं विक्रम।